नमस्कार दोस्तों, Your Knowledge Show में आपका स्वागत है। अपना ज्ञान बढ़ाने और 24 घंटे अपडेटेड रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बिना देर किए चलिए आज के विषय की ओर बढ़ते हैं।
अस्सी नब्बे के दशक में फिलिस्तीन में इस्लामिक कट्टरवादी लोग सामने आते हैं और हमास ग्रुप बनाते हैं। उनका मकसद इजरायल से सीधी लड़ाई है। वे दुनिया के नक्शे से इजरायल को मिटा देना चाहते हैं। इजरायल और गाजा पट्टी के बीच विवाद एक बार फिर गहरा गया है। फिलिस्तीन के आतंकी संगठन हमास ने आज सुबह इजरायल पर महज 20 मिनट में 5000 रॉकेट दागे। इस अटैक में इजरायल के 40 लोगों की मौत हो गई। हमास के हमले के बाद इजरायल ने युद्ध की घोषणा कर दी है। वहीं इजरायल के पीएम बेंजामिन नेतन्याहू ने कैबिनेट की बैठक बुलाई है। इजरायल डिफेंस फोर्स ने कहा कि हमने हमास के हमले के जवाब में ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड्स शुरू किया है। इसके जरिए हवा, जमीन और समुद्र से गाजा पट्टी में रॉकेटों की बौछार कर रहे हैं। इजरायल में शनिवार की सुबह छह बज के पच्चीस मिनट तक सब कुछ सामान्य था। वीकेंड और अलसाई सुबह होने पर लोग धीरे धीरे अपने दिन की शुरुआत करने की तैयारी कर रहे थे। तभी फिजाओं में बारूद की गंध घुल गई। फिजाओं में सायरन की डराने वाली आवाजें सुनाई देने लगीं। प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि उनका देश अपने दुश्मन से अभूतपूर्व कीमत वसूलेगा। इजरायल ने ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड्स लॉन्च किया है। वहीं इजरायल में कल यानी रविवार को स्कूलों की छुट्टी के आदेश दे दिए गए हैं। बता दें कि इजरायल में रविवार को स्कूलों की छुट्टी नहीं होती है। नेतन्याहू ने कहा कि हम युद्ध में हैं, किसी ऑपरेशन में नहीं और हम इसे जीतेंगे। दुश्मन को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। उन्होंने कहा कि मैंने अपने सभी सिक्योरिटी सिस्टम के चीफ को बुलाया और हमास के ठिकानों को तबाह करने का आदेश दिया, साथ ही बड़े पैमाने पर आर्टिलरी जुटाने का आदेश दिया है। हम हमास के हमले का करारा जवाब देंगे। दुश्मन को इसकी अभूतपूर्व कीमत चुकानी पड़ेगी। इजरायल में हमास के हमले पर भारतीय प्रधानमंत्री narendramodi ने दुख जताया है। पीएम मोदी ने अपने बयान में कहा कि इजरायल में हुए आतंकी हमले से काफी ज्यादा हैरान और दुखी हूं। उन्होंने हमले में मारे गए लोगों और उनके परिवारों को श्रद्धांजलि अर्पित की है। पीएम ने कहा कि हमारे विचार और प्रार्थनाएं इस हमले में मारे गए मासूमों और उनके परिवारों के साथ हैं। narendramodi ने कहा कि इस कठिन समय में हम इजरायल के साथ खड़े हैं। चलिए जान लेते हैं कब से शुरू है इजरायल और फिलिस्तीन के बीच ये जंग। जब से इजरायल अस्तित्व में आया है तभी से यह अरब लोगों की नज़रों में चुभा हुआ है। बात साल 1948 की है, जब यहूदियों का नया नया देश इजरायल फिलिस्तीन के हिस्से में बनाया गया। यूएनओ ने बेल्फोर डिक्लेरेशन के तहत यहूदियों के लिए अलग देश बनाए जाने की प्रस्ताव रखा, जिसे स्वीकार कर लिया गया, जहां 48% भूभाग फिलिस्तीन को दिया गया और 44% भाग नए बने इजरायल के हिस्से में आया।
जबकि 8 प्रतिशत यरूशलेम का हिस्सा यूएनओ ने अपने कंट्रोल में रखा। यहूदियों के लिए अलग देश बनाए जाने से आसपास के अरब देश और तब का फिलिस्तीन भी काफ़ी गुस्से में था। इजरायल का अस्तित्व मिटाने के लिए तब छह अरब देशों ने मिलकर इजरायल पर हमला कर दिया। इस युद्ध को प्रथम इजरायल अरब युद्ध कहा जाता है। इस युद्ध में इजरायल ने अरब देशों को धूल चटा दी।
साल उन्नीस सौ उनचास में जब जब युद्ध खत्म होता है तो यूएनओ पार्टीशन प्लान के तहत जो भूभाग फिलिस्तीन के हो गए थे, उनमें से कई जगहों पर अब इजरायलियों ने अपना कब्जा जमा लिया था। गाजा पट्टी का भूभाग इजिप्ट के पास चला गया और वेस्ट बैंक हिस्सा जॉर्डन के पास चला गया। इसका मतलब ये हुआ कि अब स्थानीय फिलिस्तीनियों के पास कोई अपनी जगह नहीं बची। सात लाख फिलिस्तीनी लोग अपना घर छोड़ने पर हो गए और रिफ्यूजी बनकर अरब देशों में शरण लेनी पड़ी। इस पलायन को 1948 का फिलिस्तीनी पलायन कहा गया। फिलिस्तीन लोग अपना खुद का देश चाहते थे, इसलिए साल 1964 में फिलिस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन पीएलओ की स्थापना की। शुरुआत में इनका मकसद हथियार के दम पर अपना देश पाने का था। उनका मानना था कि इजरायल जैसा देश किसी तरह से अस्तित्व में न आए। उनकी इसी मंशा की वजह से अमेरिका और इजरायल ने पीएलओ को एक आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया। मगर बाद में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली द्वारा ये स्वीकार कर लिया जाता है कि पीएलओ एक आतंकवादी संगठन नहीं बल्कि फिलिस्तीनियों की आजाद को उजागर करने वाली संस्था है। आगे चलकर पीएलओ के नेता और फिलिस्तीन के तत्कालीन राष्ट्रपति यासिर अराफात और इजरायल के प्रधानमंत्री यित्जाक रॉबिन के बीच दोस्ती होती है और दोनों अपने अपने देशों के मुद्दे सुझाने के लिए सामने आते हैं। यित्जाक रॉबिन का यासिर अराफात से हाथ मिलाने से इजरायल के कट्टरपंथी काफ़ी नाराज हो जाते हैं और उन्होंने यित्जाक रॉबिन की हत्या कर दी। यही है दोनों देशों में संघर्ष का मूल कारण।
आशा है आपको जानकारी पसंद आई होगी। कृपया हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बेल और सब्सक्राइब बटन दबाएं। नीचे कमेंट करें और हमें बताएं कि क्या आपको कंटेंट पसंद आई। धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अलविदा और आपका समय अच्छा रहे।